कि नमस्कार कोरोना वैस्विक माहमारी के खिलाब लड़ते लड़ते अब हम अनलोग टू में प्रवेश कर रहे हैं और हम उस मौसम में भी प्रवेश कर रहे हैं जहां सरदी, जुकाम, खांसी, बुखार ये सारे नजाने क्या क्या होता है ये मामले बढ़ जाते हैं ऐसे में मेरी आप सभी देश्वासियों से प्रार्फना है कि ऐसे समय अपना ध्यान रखिए साथियों ये बात सही है कि अगर कोरोना से होने वाली मृत्युदर को देखें तो दुनिया के अनेग देशों की तुन्ना में भारत संबली हुई स्थिती में है समय पर किये गए लॉकडाउं और अन्य फैसलों ने भारत में लाखों लोगों का जीवन बचाया है लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि जब से देश में अनलोग वन हुआ है व्यक्तिगत और सामाजिक वहवार में लापरवाई जरा बढ़ती ही चली जा रही है पहले हम मास को लेकर दो गज की दूरी को लेकर 20 सेकंड तक दिन में कई बार हाथ दोने को लेकर बहुत सतर्क थे लेकिन आज जब हमें जादा सत्रक्ता की जरूरत है तो लापरवाही बढ़ना बहुत ही चिंता का कारण है साथियों लोकडाउन के दौरान पहुत गंभीता से नियमों का पालन किया गया था अब सरकारों को स्थानिय निकाई की संस्थाओं को देश के नागरिकों को फिर से उसी तरह की सतरक्ता दिखाने की जरूरत है विशेशकर कंटेंडमेंट जोन्स उस पर तो हमें बहुत ध्यान देना होगा जो भी लोग नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं हमें उन्हें टोकना होगा रोकना होगा और समझाना भी होगा अभी आपने खबरों में देखा होगा एक देश के प्रधान मंत्री पर तेरा हजार रुपिय का जुर्माना इसलिए लग गया क्योंकि वो सार्वजनिक स्थल पर मास्क पहने बिना गए थे भारत में भी स्थानिय प्रशासन को इसी चुस्ती से काम करना चाहिए यह 130 करोड देश वाच्चों के जीवन की रक्षा करने का अभ्यान है भारत में गाउं का प्रधान हो या देश का प्रधान मत्री कोई भी नियमों से उपर नहीं है साथियों लॉकडाउन के दौरान देश की सर्वोच्च प्रात्विक्ता रही ऐसी स्थिती ना आये कि किसी गरीब के घर में चूला न जले केंद्र सरकार हो, राज्य सरकारे हो, सिविल सोसाइटी के लोग हो सभी ने पूरा प्रयास किया कि इतने बड़े देश में हमारा कोई गरीब भाई भेन भूखा न सोय देश हो या व्यक्ति, समय पर फैसले लेने से, संबेदन सिल्टा से फैसले लेने से, किसी भी संकट का मुकाबला करने की शक्ती अनेक गुना बढ़ जाती है, इसलिए लोगडाउन होते ही, सरकार प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना लेकर आई, इस योजना के तहट, गरीबों के लिए, पौने दो लाग करोड रुपिय का पैकेज दिया गया, साथियों, बीते तीन महिनों में, बीस करोड गरीब परिवारों के जन्दन खातों में, सीधे इकतिस हजार करोड रुपिया जमा करवाए गए हैं, इस दोरान, नव करोड से अधिक किसानों के बैंक खातों में, अठारा हजार करोड रुपिये जमा हुए हैं, इसके साथ ही, गावों में, स्रमीकों को रोजगार देने के लिए, प्रधान मंत्री गरीब कल्यार रोजगार अभियान, तेज गति से आरम कर दिया गया है, इस पर सरकार पच्चास हजार करोड रुपिये खर्च कर रही है, लेकिन साथियों, एक और बड़ी बात है, जिसने दुनिया को भी हैरान किया है, आश्चरे में डुबो दिया है, वो ये कि कोरोणा से लड़ते हुए भारत में असी करोड से जादा लोगों को तीन महने का राशन याने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या चावल मुप्त दिया गया, इसके अतिरिक प्रती परिवार हर महिने एक किलो दाल भी मुप्त दिया गई, यानि एक तरस से देखे तो, अमेरिका की कूल जनसंख्या से डाई गुना अधिक लोगों को, और यूरोपियन यूनियन की आबादी से लगभक दो गुने से जादा लोगों को हमारी सरकार ने मुप्त अनाज दिया है, साथियों, आज मैं इसी से जुड़ी एक महत्वपूर्ण गोश्णा करने जा रहा हूं। साथियों, हमारे यहां बर्शा रूतु के दोरान और उसके बाद मुख्य तोर पर क्रिशिक शेत्र में, एग्रिकल्चर सेक्टर में ही ज्यादा काम होता है। अन्य दूसरे सेक्टरों में थोड़ी सुस्ती रहती है। जुलाई से धीरे धीरे तोहारों का भी माहोल बनने लगता है। अब आप देखिए अभी पांच जुलाई को गुरुपुर्णे मा है। फिर शावन शुरू हो रहा है। फिर पंदरा अगस आएगी, रक्षा बंदन आएगा, कृष्णा जन्मास में आएगी, घनेश चतुर्थी आएगी, ओनम होगा। और आगे जाएं तो काटी बिवु हैं, नवरात्री हैं, दुर्गा पूजा है, दशारा है, दिपावली हैं, छठी महिया की पूजा है। तो हारों का ये समय जरूरते भी बढ़ाता है, खर्च भी बढ़ाता है। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए, ये फैसला लिया गया है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्योजना का विस्तार, अब दिवाली और छठ पूजा तक, यानि नवंबर महिने के आखिर तक कर दिया जाएगा। यानि असी करोड लोगों को मुप्त अनाज देने वाली ये योजना अब जुलाई, अगस, सितंबर, अक्तूबर, नवंबर में भी लागू रहेगी। सरकार द्वारा इन पांच महिनों के लिए असी करोड से जादा गरीब भाई बहनों को, हर महिने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या पांच किलो चावल मुप्त महया कराया जाएगा। और साथ ही प्रतेक परिवार को हर महिने एक किलो चनाभी मुप्त दिया जाएगा। साथियों, प्रदान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना के इस विस्तार में नब्बे हजार करोड रुपिय से जादा खर्च होंगे। और अगर इसमें पिछले तीन महने का खर्च भी जोड़ दें, तो ये करीब करीब डेड़ लाग करोड रुपिया हो जाता है। अब पूरे भारत के लिए हमने एक सपना देखा है। कई राज्यों ने तो बहुत अच्छा काम भी किया है। बाकी राज्यों पर भी हम आगरे कर रहे हैं कि इसको काम को आगे बढ़ा है। और काम क्या है। अब पूरे भारत के लिए एक राशनकार की ववस्ता भी हो रही है। नहीं एक राश्ट एक राशनकार वन नेशन वन राशनकार इसका सबसे बड़ा लाप उन गरीब साथियों को मिलेगा जो रोजगार या दूसरी आवश्यक्ताओं के लिए अपना गाउं छोड़ करके कहीं और जाते हैं। किसी और राज्य में जाते हैं। साथियों आज गरीब को जरूरत मंद को सरकार अगर मुप्त अनाज दे पा रही हैं। तो इसका स्वे प्रमुकृप से दो वर्गों को जाता है। पहला हमारे देश के महंतिक किसान हमारे अन्नदेता और दूसरा हमारे देश के इमानदार टैक्सपेयर आपका परिश्रम आपका समर्पन ही जिसकी वजह से देश ये मदद कर पा रहा है। आपने देश का अन्न भंडार भरा है। इसलिए आज गरीब का स्रमिक का चुला जल रहा है। आपने इमानदारी से टैक्स भरा है, अपना दाई तो निभाया है। इसलिए आज देश का गरीब इतने बड़े संकट से मुकाबला कर पा रहा है। मैं आज हर गरीब के साथ ही देश के हर किसान, हर टैक्स भर का रुदे से बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं, उन्हें नमन करता हूं। साथियों, आने वाले समय में हम अपने प्रयासों को और तेश करेंगे। हम गरीब, पीडीत, शोसीत, बंचीत हर किसी को ससक्त करने के लिए निरंतर काम करेंगे। हम सारी एहतियाद बरत्ते हुए, एकोनोमिक एक्टिविटीज को और आगे बढ़ाएंगे। हम आत्मनिर भर भारत के लिए दिन रात एक करेंगे। हम सब लोकल के लिए वोकल होंगे। इसी संकर्प के साथ हम 130 करोड देश्वासियों को मिलजुल करके, संकर्प के साथ काम भी करना है, आगे भी बढ़ना है। फिर से एक बार मैं आप सब से प्रांथना करता हूँ, आपके लिए भी प्रांथना करता हूँ, आप से आंग्रह भी करता हूँ, आप सबी स्वस्त रहिएं, दोग गज की दूरी का पालन करते रहिए। गम्छा, फेस कवर, मांस ये हमेशा उप्योग कीजिए, कोई लापरवाही मत बरती है। इसी आंग्रह, इसी कामना के साथ मैं आप सभी को बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ, धन्यवाद। रहिंना सब्सक्नाइब मांस देता हूँ, धन्यवाद।